A very good morning to all of you. आप सभी को नमस्कार। 7 जुलाई 2021 के haryana current affair इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। प्यारे बच्चों, अगर आपने अभी तक स्टार आईक्यू चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। स्टार आईक्यू के माध्यम से ही Unacademy पे आप लोगों को मैं पढ़ाने वाला हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट से एसएससी सीजीएल और रेलवे के जो प्रीवियस ईयर एमसीक्यू होते हैं उन्हें आप इन सभी क्लासेस को फ्री में देखने के लिए मेरा unlock code यूज कीजिएगा स्टार आईक्यू। हर रोज रात को साढ़े नौ बजे और रात को साढ़े ग्यारह बजे Unacademy पे मेरी क्लासेस होती है। आप इन सभी क्लासेस को ले सकते हैं वाया मेरे प्रोफाइल लिंक के माध्यम से। चलिए बढ़ते हैं आगे। कल आपसे सवाल किया था, उसका सही जवाब क्या होगा? हरियाणा के किस जिले के इप्सिता दुनिया की सबसे छोटी होस्ट बनी है? तो इसका सही आंसर था पंचकुला। आज का पहला क्वेश्चन क्या होगा? बेहद बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में हरियाणा साहित्य अकादमी ने कितने नए पुरस्कार देने की घोषणा की है? हरियाणा साहित्य अकादमी ने अभी हाल ही में टोटल 14 पुरस्कार जो है नए देने की घोषणा की है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का वो आंसर रहेगा। देखिएगा, 2021 से हिंदी तथा हरियाणवी भाषा की अलग-अलग विधाओं में 14 नए युवा श्रेष्ठ कृति पुरस्कार शुरू किए जा रहे हैं। अब इसका मतलब आप समझ ही गए होंगे कि अब से पहले तो जो मिल रहे थे वो तो ठीक है, कुछ नए और एड ऑन किए जा रहे हैं और इनकी टोटल संख्या है 14 यानी कि 14। और ये कौन-कौन से लिस्ट में है? हिंदी और हरियाणवी भाषा जो है ना <clears throat> इनकी अलग-अलग विधाओं के अंदर दिए जाएंगे। सर, इस अकादमी के निदेशक का नाम क्या है? डॉक्टर चंद्र त्रिखा। हालांकि ये तो निदेशक है, अध्यक्ष पद की बात करते हैं तो मनोहर लाल जो हमारे मुख्यमंत्री है वही अध्यक्ष हैं, ठीक है ना। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। युवा लेखक सम्मान पुरस्कार की संख्या भी पहले 2 होती थी, अब उन्हें बढ़ा के कितना कर दिया गया है? 4 कर दिया गया है। अच्छा, इसके अतिरिक्त अब इस पुरस्कार के तहत जो है विजेता को पचास हजार रुपए की बजाय 1 लाख रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी युवा लेखक सम्मान के तहत, ठीक है। अच्छा जी, इसके अलावा जो लोक कवि दयाचंद मयाना के सम्मान में भी एक साहित्यकार सम्मान जो है वो नया पुरस्कार बनाया गया है, ठीक है। और इसमें, अ, इस पुरस्कार के लिए भी 2 लाख रुपए जो है वो दिए जाएंगे। तो ये पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। हरियाणा साहित्य अकादमी है कहाँ पे? पंचकुला के अंदर है। इस पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। आप मुझे हरियाणा साहित्य अकादमी की स्थापना कब हुई थी ये कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में किसने गन्ने की उन्नत अगेती किस्म सी ओ एच एक सौ साठ विकसित की है? अब जाहिर सी बात है, जब कभी भी कोई किस्में विकसित करने की बात आती है तो जनरली 99.9% नाम आगे हमारे आगे एच ए यू का ही रहता है, यानी कि हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी।
इन्होंने ही अभी रिसेंटली गन्ने की अगेती किस्म यानी कि टाइम से पहले ही बो लेने वाली किस्म जो है जिसका नाम है सी ओ एच वन सिक्सटी जो है वो डेवलप की है। और ये हरियाणा के किसानों को या चीनी मिलों के लिए एक वरदान ही साबित होगी, क्योंकि इसके अंदर एक तो ज्यादा शर्करा है, ये जल्दी पक जाएगी, इसे किसानों की आमदनी भी बढ़ जाएगी, तो काफी सारी चीजों का जो है ना वो हेल्प मिलने वाला है। सर इस किस्म को जो है डेवलप किसने किया है? एक तो एच ए यू ने तो किया ही किया है। एक्चुअली एच ए यू के जो क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र है उचानी के अंदर, जो उचानी पड़ता है करनाल, और वहां के जो साइंटिस्ट है उन्होंने इसको जो है डेवलप किया है। मैं आपको बता देता हूं एच ए यू यूनिवर्सिटी जो है इसके कई सारे रीजनल सेंटर्स हैं, कई सारे जिलों के अंदर है, उनमें से करनाल का जो क्षेत्र है जो उचानी के अंदर पड़ता है वहां के साइंटिस्ट ने जो है इसे डेवलप किया है अभी रिसेंटली। इस बात को आप लोग जो है यहाँ से याद कर लीजिएगा। सर इसकी पैदावार कितनी होगी? तकरीबन 838 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की औसतन पैदावार जो है इसकी हो सकती है, ऐसा माना गया है। चलिए जी, एच ए यू के बारे में अगर हम बात कर ही लेते हैं तो एच ए यू के जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 2 फरवरी 1970 को हुई थी, ठीक है ना। इसकी स्थापना करी किसने थी? ए एल ने की थी, ठीक है ना। ए एल फ्लीचे जो है उन्होंने इसकी स्थापना की थी। आज प्रेजेंट में इसके वाइस चांसलर का नाम भी आप याद रखिएगा, बी आर कंबोज है। हाल ही में किसे हरियाणा के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है? वैसे तो मैंने आपको ये छोटा सा क्लिप बना के कल के सेशन में बता ही दिया था, लेकिन फिर से आप लोगों को बता देता हूं, हरियाणा के नए राज्यपाल बने हैं बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका सही आंसर रहेगा। एक्चुअली हरियाणा के अलावा टोटल हरियाणा समेत मतलब टोटल 8 राज्य ऐसे हैं जिनके राज्यपाल अभी रिसेंटली बदल दिए गए हैं, जिनमें से बहुत इंपॉर्टेंट नाम है हमारे केंद्रीय मंत्री थावरचंद गहलोत, इनको कर्नाटक का राज्यपाल बना दिया गया है, ठीक है। ऐसे मंगू भाई छगन भाई पटेल है, इनको मध्य प्रदेश का राज्यपाल जो है बना दिया गया है। ये बंडारू दत्तात्रेय अब से पहले हिमाचल प्रदेश के जो है वो राज्यपाल थे, लेकिन अब हिमाचल प्रदेश की बजाय जो है ये हरियाणा के राज्यपाल बना दिए गए हैं। तो ये पॉइंट याद रखना। और हरियाणा के राज्यपाल पहले कौन थे? सत्यदेव नारायण आर्य, उन्हें ट्रांसफर कर दिया गया है त्रिपुरा के अंदर, ठीक है। तो ये पॉइंट आप लोग याद कर सकते हो। ऐसे ही ऐसे पी एस श्रीधरन पिल्लई है, वो मिजोरम के थे, लेकिन उन्हें ट्रांसफर कर दिया गया है गोवा के राज्यपाल के रूप में। एक छोटा सा वीडियो क्लिप है 4 से 5 मिनट का, आप उसे जरूर देखिएगा, आप लोगों को काफी हद तक रिवीजन भी हो जाएगा और आपको हेल्प भी मिल जाएगी। इतनी बातें आप लोगों को याद रखनी है। अगला सवाल हमारा क्या होगा? अच्छा ये है बंडारू दत्तात्रेय। अब आप इनको नाम जरूर जो याद रखिएगा, ऐसे इनको बांदर बांदर मत करिएगा, बांदर दत्तात्रेय, ठीक है ना, बंडारू है नाम भी थोड़ा पढ़ने में अजीब है वैसे। रूस के उफा में होने वाले जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में हरियाणा के कितने पहलवानों का चयन हुआ है? तो रूस के उफा में होने वाले जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में हरियाणा के कुल 17 पहलवानों का जो है वो चयन हुआ है, ठीक है। 16 से 22 अगस्त तक ये जूनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप होने वाली है और इसमें 30 पहलवानों में अकेले हरियाणा के 17 पहलवान हैं। भैया हरियाणा से तो हर जगह ही ज्यादा जा रहे हैं, टोटल तो 30 है इंडिया से, इसमें से 17 हरियाणा के चले गए। ऐसे ओलंपिक में से देखिएगा आप लोग 31 जा रहे हैं ओलंपिक में हरियाणा हरियाणा से ही, ठीक है।
अच्छा, भारतीय कुश्ती संघ के संयुक्त सचिव का नाम भी आप लोग याद रख लीजिएगा, क्या नाम है? विनोद, ठीक है ना, विनोद तोमर है। इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर सकते हैं डियर, ठीक है। चलो जी, थोड़ा आगे जाते हैं हम लोग। उससे पहले हमें रशिया के बारे में तो जरूर पता होना ही चाहिए। रशिया की कैपिटल क्या है? रूस की कैपिटल है मॉस्को, जहां पे 2018 के फुटबॉल वर्ल्ड कप भी हुए थे, जिसको फ्रांस ने जीता था क्रोएशिया को हरा के। रूस के जो नेता हैं व्लादिमीर पुतिन, उनके बारे में तो आप अच्छे से जानते हैं। रूस के संसद का नाम ड्यूमा है और रूस की करेंसी रूबल है। ये बात आप लोगों को याद रहनी ही चाहिए, ठीक है। तो रूस के उफा शहर में 16 से 22 अगस्त तक ये प्रतिस्पर्धा होने वाली है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। ये पहलवान कौन कौन से हैं, जैसे 55 किलोग्राम भार में अनुपम कुमार है, साठ किलोग्राम में विकास है, तिरसठ में अनिल है, सतासठ में दिल्ली आ, के है दीपक है, बहत्तर में हरियाणा के विकास है, ठीक है। तो ऐसे कई सारे खिलाड़ी हैं, आप इनके नाम जो है एक बार के लिए आंखों के आगे से निकाल सकते हैं, ठीक है। बाकी ज्यादा जरूरी तो तब होगा जब ये कोई जो पदक जीत के आएंगे, तब तो इनका नाम याद करेंगे ही करेंगे हम लोग, कंफर्म ही है। हाल ही में हरियाणा सरकार ने किसान कल्याणकारी योजनाओं के तहत किसानों को कितनी आर्थिक सहायता दी है? किसान कल्याणकारी योजनाओं के तहत किसानों को जो है ना टोटल 11,000 करोड़ रुपए की सहायता दी है हरियाणा सरकार ने, ठीक है ना। 42 लाख किसानों को 11,000 करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दी है किसान कल्याणकारी योजना के तहत। और कई सारी योजनाएं हैं, जैसे एग्जाम्पल से जो है ना कई सारी जैसे चीजों पे बीजों पे छूट मिलती है, जैसे गेहूं है एक हजार रुपए का प्रति क्विंटल, धान एक हजार रुपए, जो डेढ़ हजार, तोरियां चार हजार, सरसों जो है वो चार हजार, चना दाल ढाई हजार, बाजरा डेढ़ हजार रुपए, ये मिलने वाली छूट है इनके ऊपर, ठीक है। और कई सारे जो है यूं कहिएगा किसान मित्र जो है वो भी खोल दिए गए हैं। लाइक लाइक एग्जांपल से सौ किसानों के ऊपर एक किसान मित्र है जो किसानों को उनकी फसल के बारे में बताएगा, मिट्टी के बारे में बताएगा, कौन सी फसल कब उगानी है ये बताएगा, ठीक है। मिट्टी की जांच के कई सारे केंद्र खोल दिए जा चुके हैं। तो किसानों से संबंधित बयालीस लाख किसानों को ग्यारह हजार करोड़ की जो है वो सहायता की है अलग अलग क्षेत्रों के अंदर, ठीक है ना। चाहे वो हो कृषि का उपकरण हो, चाहे वो यूं कहिएगा डायरेक्ट तरीके से बेनिफिट हो फसलों के ऊपर, ठीक है। हाल ही में हरियाणा के अवार्डी खिलाड़ियों को कितनी बकाया राशि दी गई है? हरियाणा को हरियाणा के जो अवार्डी खिलाड़ी हैं जिनको अवार्ड मिल चुका है, तो उनको जो है ना वो पांच हजार और बीस हजार ये बकाया राशि दी गई है, यानी कि ऑप्शन ए और सी जो है इसका ठीक रहेगा। जैसे अर्जुन अवार्ड जो जिनको मिलता था उनको पहले पांच हजार रुपए मासिक मिलते थे, लेकिन अब जो है उन्हें बीस हजार रुपए मिलने वाले होंगे। द्रोणाचार्य वाले को भी पहले पांच हजार मिलते थे, अब बीस हजार मिलेंगे। ध्यानचंद वालों को भी पहले पांच हजार मिलते थे, अब इन्हें बीस हजार मिलेंगे। तेंजिंग नार्गे अवार्ड को जो है केंद्र सरकार की तरफ से अब उन्हें बीस हजार मिलेंगे मिलेंगे। भीम अवार्ड, ठीक है ना, तो उनको पांच लाख एक मुफ्त थे, लेकिन अब उनको पांच पांच हजार रुपए की किस्त के हिसाब से भी दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये जरूरी हो गया, अब थोड़ा सा अलग याद रखना है आपको। भीम अवार्ड काफी फेमस अवार्ड भी है, इसके लिए पैसे पूछे भी जाते थे पांच लाख एक मुफ्त, ठीक है। अब उनको मिलेंगे पांच हजार रुपए मासिक के रूप में। मारे खिलाड़ी मारे शान। चलो जो भी बात है, लेकिन आप लोगों को याद रखनी है। इस बार वैसे भी टोक्यो ओलंपिक में बहुत हद तक हमारी उम्मीद है हरियाणा से, हरियाणा के खिलाड़ियों से बल्कि। हरियाणा सरकार की संस्थाओं में रिटायरमेंट के बाद नियुक्त होने वाले अधिकारियों को कितने लाख तक की कार खरीदकर इस्तेमाल करने की इजाजत दी गई है? अब देखिए क्या हरियाणा सरकार की संस्था में है, कोई भी इंस्टीट्यूट के अंदर है और वहां से अगर रिटायरमेंट हो भी जाती है, रिटायरमेंट तो होगी खैर, उसके बाद में कितने लाख तक की कार खरीदकर इस्तेमाल करने की इजाजत दी गई है? तो हरियाणा सरकार ने दी है भैया बीस लाख रुपए तक की गाड़ी खरीद सकते हो। क्रेटा का टॉप मॉडल खरीद लो, किया का टॉप मॉडल खरीद लो, स्कॉर्पियो खरीद लो, भाई लगभग लगभग यही गाड़ियां चल रही है, ठीक है ना। या कैंप, कैंपास जीप खरीद लो, थार भी ले आओ, कोई बात नहीं है, ठीक है। ऐसी गाड़ी ले आइएगा और बस इससे ज्यादा की पैसे की आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। सरकारी संस्था, बोर्ड, निगम, इनमें रिटायरमेंट के बाद में जो है अफसर अपने अंतिम बेसिक वेतन के दस गुना कीमत तक की कार खरीद सकेंगे और इसकी अधिकतम सीमा जो है वो तकरीबन बीस लाख रुपए होगी, ठीक है ना। और अधिकारी कार नहीं खरीदना चाहते हैं उन्हें अठारह रुपए प्रति किलोमीटर के हिसाब से हर महीने पांच हजार किलोमीटर तक के पैसे दिए जाएंगे। और ये भी बात थोड़ी इंपॉर्टेंट सी है यहाँ पे, ठीक है। तो सरकार काफी सारा देती है, आप लोग इसीलिए अच्छे से सरकारी नौकरी की तैयारी करिएगा भैया। और अब तो आपको पता ही है हरियाणा में पेपरों का मेला तो आ ही चुका है, तो अच्छे से मन लगा के प्रिपेयर करिएगा मेरे प्यारे बच्चों। अगला सवाल क्या रहेगा आपका कि हरियाणा सरकार ने बाजरे की जगह क्या बोने वाले किसानों को फ्री बीज देने की घोषणा की है? कि बाजरे की जगह अगर मूंग अगर कोई बोता है तो उसको फ्री में बीज मिलने वाले हैं। और एक बात और है, बाजरे की जगह अगर मूंग बोते हैं उसको चार हजार रुपए प्रति एकड़ भी मिलने वाले हैं, ठीक है। धान की जगह कपास मक्का लगाते हैं तो सात हजार मिलते हैं, इनको चार हजार रुपए मिलेंगे, ठीक है। मूंग है, अरहर है, अरंड है, इनके बीज उगाने पे नब्बे परसेंट का अनुदान और प्रति एकड़ चार हजार रुपए राशि जो है दी जाएगी किसानों को मूंग उगाने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए ऐसा किया गया है। भैया सरकार कुछ भी कर सकती है, ठीक है ना। बहुत बढ़िया लॉन्च, बहुत बड़ी नई नई चीजें जो है वो लॉन्च कर रही है। पंचकुला कृषि विभाग का मुख्यालय पंचकुला की बजाय कहाँ होगा? लो भाई पटक दिया गया। कहाँ पटका? यह पटका नारनौल के अंदर। कहाँ उत्तर कहाँ दक्षिण, क्या बात है आपकी, ठीक है। कहाँ उत्तर और कहाँ दक्षिण। कहाँ पंचकुला आपका उत्तर में पड़ता है, नारनौल महेंद्रगढ़ का मुख्यालय ही कहिएगा। यहाँ पे जो है अब पंचकुला कृषि विभाग, ये कृषि विभाग जो है ना अब नारनौल के अंदर चला गया है। ये बात बस इतनी ही याद रखनी है आप लोगों को, ठीक है। उपनिदेशक जिनका नाम प्रवीण कुमार गुलिया है और तकनीकी सहायक का नाम अशोक धनखड़ है। इस पॉइंट को भी आप लोग यहां से जो है वो याद कर सकते हैं।
चलो डियर, इस बात को आप लोग तो यहाँ से याद कर ही सकते हैं। अगला सवाल हमारा जो है वो आ, क्या रहेगा, उससे पहले आप लोगों से एक सवाल ही पूछ लेता हूं मैं कि हरियाणा सरकार ने महिला साक्षरता पर विशेष बल देने के लिए किस नाम से एक योजना चलाई है? इस योजना का नाम जो है मुझे आप लोग जरूर जरूर बताइएगा। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसके साथ इस लेक्चर को समाप्त कर देते हैं। अगला सवाल कल ही पूछेंगे आपसे। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, मुझसे कंप्यूटर पढ़ सकते हैं स्टार आईक्यू एप्लीकेशन के माध्यम से। Thank you so much.